गुड मॉर्निंग एवरीवन मैं Dikshit Joshi Navjyoti global school Putgaon शाखा से आज आपको कक्षा पाँच की हिंदी rimjhim का पाठ तेरह, स्वामी की दादी कहानी चैप्टर पढ़ाऊँगा। चलिए पढ़ते हैं स्वामी की दादी। बैठक और भोजन कक्ष के बीच हम हवादार अंधेरे गलियारे की बंद सी कोठरी में स्वामीनाथन की दादी अपने सारे सामान के साथ रहती थी। उनका सामान था पाँच दरियों, तीन चादरों, पाँच तकियों वाली, वाला भारी भरकम बिस्तर। पटसन के रेशे का बना एक वर्गाकार बक्सा और लकड़ी का एक छोटा बक्सा, जिसमें तांबे के सिक्के, इलायची, लौंग और सुपारी पड़े रहते थे। रात के भोजन के बाद स्वामीनाथन दादी के पास उनकी गोद में सिर रखे लौंग इलायची की गंध भरे वातावरण में अपने को बहुत प्रसन्न और सुरक्षित महसूस कर रहा था। बड़ी प्रसन्न प्रसन्नता से भरकर वह बोला, ओह दादी, तुम नहीं जानती राजम कितनी ऊँची चीज़ है। उसने दादी को राजम और मणि की पहले दुश्मनी और फिर दोस्ती की कहानी कहानी कह सुनाई। तुम्हें पता है उसके पास सचमुच की पुलिस की वर्दी है, स्वामीनाथन बोला। सच? उसे पुल, उसे पुलिस की वर्दी क्यों चाहिए? दादी ने पूछा। उसके पिता पुलिस अधीक्षक है, वह यहाँ की पुलिस के सबसे बड़े अफसर है। दादी काफ़ी प्रभावित हुई। उनका सच में काफ़ी बड़ा दफ्तर होगा, उन्होंने कहा। फिर उन्होंने उन दिनों की कहानी शुरू, सुनानी शुरू कर दी जब स्वामीनाथन के दादा रौबदार सब मजिस्ट्रेट थे। उनके दफ्तर में पुलिस वाले कांपते हुए खड़े रहते थे। उनसे डरकर खूंखार से खूंखार डाकू तक भाग खड़े होते थे। स्वामीनाथन अधीर होकर उनकी कहानी ख़त्म होने का इंतज़ार करने लगा, लेकिन दादी बोलती ही गई। इधर उधर भटकती हुई और अलग अलग समय पर घटी घटनाओं को गरमड़ करती गई हुई। बस काफ़ी है दादी, उसने रूखे स्वर से कहा। मैं तुम्हें रा, राजम के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। जानती हो उसे गणित में कितने नंबर मिलते हैं? सारे नंबर मिलते होंगे ना? दादी ने पूछा। अरे नहीं, उसे सौ में से नब्बे मिलते थे मिलते हैं। चलो अच्छा है, लेकिन तुम्हें भी मेहनत करके उसके उसी उसकी तरह नंबर लेने चाहिए। तुम्हें तुम्हें पता है, तुम्हारे दादा कभी कभी ऐसे उत्तर लिखते थे कि परीक्षकों को भी चकित कर देते थे। किसी सवाल का जवाब देने में वे दूसरों के मुकाबले दसवां हिस्सा व्यक्त दसवां हिस्सा वक्त लेते थे। और फिर उनके जवाब इतने शानदार होते थे कि कभी कभी उनके अध्यापक उन्हें दो सौ नंबर तक दे देते थे। जब उन्होंने एमए किया तो उन्हें इतना बड़ा मेडल मिला था। मैं कई सालों तक उसे गले में पहनती रही। पता नहीं मैंने कब उसे उतारा। हाँ, जब तुम्हारी बुआ पैदा हुई। नहीं, तुम्हारी बुआ नहीं, तुम्हारे पिता। याद आया, तब बच्चा उस दस दिन का था। अरे नहीं, मैंने पहले ठीक कहा था, तुम्हारी बुआ ही पैदा हुई थी। पता है वह मेडल अब कहाँ है? मैंने वह तुम्हारी बुआ को दिया और उस बेवकूफ़ ने उसे गला गलवा कर चार चूड़ियाँ बनवा ली। और वह भी इतनी मामूली सी चूड़ियाँ कि मैं हमेशा कहती रह, रही हूँ कि हमारे परिवार में उस जैसा महामूर्ख कोई नहीं। और अब बस भी करो दादी, तुम बेकार की पुरानी कहानियाँ सुनाती रहती हो।
क्या तुम राजम के बारे में नहीं सुनना चाहती? हाँ हाँ बोलो। दादी, जब राजम छोटा सा लड़का था तो उसने शेर मारा था। सच, बड़ा बहादुर लड़का है। तुम यह बात मुझे खुश करने के लिए कह रही हो, मुझे यकीन नहीं हुआ होगा। तुम्हें यकीन नहीं हुआ होगा। स्वामीनाथन ने बड़े उत्साह से कहानी शुरू की। राजम के पिता एक जंगल में डेरा डाले हुए थे। राजम उनके साथ साथ था। अचानक दो शेर उन पर झपटे और एक ने पीछे से हमला करके पिता को गिरा दिया। दूसरे ने राजम का पीछा किया। राजम एक झाड़ी के पीछे छुप गया और वहीं से गोली चला के शेर को मार डाला। दादी तुम सो, क्या तुम सो गई? उसने कहानी खत्म होने पर पूछा। नहीं बेटा, सुन रही हूँ। अच्छा बताओ कितने शेर आए थे? दादी, दो शेर राजम पर झपटे थे दा, दादी ने जवाब दिया। स्वामीनाथ नाथन दादी के गलत जवाब से चिढ़ गया। मैं तुम्हें इतनी ज़रूरी बात बता रहा हूँ और तुम नींद में ना जाने क्या क्या उलझुल उलजल उलझुल कल्पनाएँ किए जा रही हो। अब मैं तुम्हें कुछ नहीं बताऊँगा। मैं जानता हूँ तुम क्यों ऐसा कर रही हो। तुम राजम को पसंद नहीं करती। नहीं नहीं, वह तो बहुत प्यारा लड़का है, दादी ने बड़े विश्वास से कहा। उन्होंने राजम को देखा तक नहीं था। स्वामीनाथन खुश हो गया। दूसरे ही क्षण उसके मन में एक नया संदेह पैदा हुआ। दा, दादी शायद तुम्हें शेर की कहानी पर विश्वास नहीं हो रहा है। मैं एक एक शब्द पर विश्वास करती हूँ, दादी ने स्वर के में मिठास भर के कहा। स्वामीनाथन को इससे खुशी हुई, लेकिन उसने चेतावनी के तौर पर जोड़ा, जो भी उसे झूठ कहेगा वह उसे गोली मार देगा। दादी ने उसका समर्थन किया और हरिश्चंद्र की कहानी सुनाने की बात कही, जिसने वचन का पालन करने के लिए सिंहासन, पत्नी और बच्चों को खो दिया और अंत में उसे सब कुछ वापस मिल गया। उसने कहानी आधी ही सुनाई थी कि स्वामीनाथन खर्राटे लेने लगा। दादी भी रुक रुक के बोलने लगी, फिर वह भी सो गई। आर के नारायण, अनुवाद मत्स मत्सराम कपूर। स्वामी की दादी, एक स्वामी आर के जो नारायण है ना, तो इसमें ऐसी स्वामीनाथन है, जो एक लड़का है उसका नाम स्वामीनाथन है, उसकी दादी उसे कहानी सुनाती है। उसकी दादी एक उसकी दादी एक गलियारे में बंद सी कोठरी में रहती थी, अपना पूरा सामान लेके, ठीक है। सामान क्या क्या था? पाँच दरिया, तीन चादर, पाँच तकिए वाला भारी भरकम, और उसमें पटसन पटसन के रेशे का बना एक वर्गाकार बक्सा था। उसके अंदर लकड़ी का छोटा बक्सा जिसमें तांबे के सिक्के, इलायची, लौंग आदि रखे थे। स्वामीनाथन अपनी दादी के गोद में लेट के लौंग इलायची की सुगंध में अपने आप को बहुत महसूस करता, बहुत सुरक्षित महसूस करता था और दादी से कहानियाँ सुनता था। तो दादी भी सुनाती थी उसे कहानी, वो भी सुनता। ऐसी एक बार राजन की बात, ऐसी एक बार राजम की बात आई तो अब दादी को बार बार वो बताने लगा, लेकिन दादी कभी इग्नोर, दादी हाँ बेटा सुन रही हूँ सुन रही हूँ कहते कहते दादी कभी कहीं की बात निकाल, कोई कहानी सुनाती, कभी कोई कहानी, ठीक है। मतलब पूरी घटनाओं को गड़बड़ कर देती थी, ठीक है। तो दादी ने जब उसने बताया कि मेरे, मेरा दोस्त है, उस उस, उस उसके पास पुलिस की वर्दी है क्योंकि उसके पिताजी पुलिस अधीक्षक थे। तो दादी ने कहा, बेटा तुम्हें पता है तुम्हारे दादाजी सब मजिस्ट्रेट थे, जिनके दफ्तर में पुलिस वालों के रोंगटे खड़े हो जाते थे, वो कांपते हुए खड़े होते थे और खुकार से खुकार डाकू तक भाग खड़े होते थे। इसी तरह आगे बढ़ते हुए कहानी चली चली चली। फिर ऐसी राजा ने बताया कि दादी, जो राजा, दादी ने बताया कि नहीं, सॉरी उसने स्वामीनाथन ने बताया कि दादी जो राजा और उसके पिताजी एक बार शेर कहीं जा रहे थे तो उनके उनके ऊपर शेर झपट गया। एक एक ने तो पिताजी को झपट्टा मार के गिरा था, दूसरे ने राजम राजम का पीछा किया और राजम ने उसे गोली से मार दिया। दादी क्या आप सुनने वो कहती है हाँ बेटा मैं सो सुन रही हूँ। दादी ने आँखें बंद की होती तो वो पूछता है बताओ दादी कितने शेर थे? तो वो कहती है बेटा दो शेर थे जो राजम के ऊपर झपटे। उसको ये सुनकर स्वामीनाथन को बहुत गुस्सा आया और वो कहे वो कहने लगा दादी आप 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 मेरी कहानी नहीं सुन रहे हो इस टाइप का कहा। तो दादी ने कहा नहीं बेटा मैं विश्वास कर रही हूँ, ऐसे प्यार से कहा तो वो खुश हो गया। फिर ऐसी कहानी सुना सुनाते उसको भी नींद आ गई। दादी ने तभी ये कहानी सुनानी स्टार्ट की, लेकिन तब तक का स्वामीनाथन सो गया था। ठीक है। कहानी से सच, राजम बड़ा बहादुर लड़का है। स्वामी को क्यों लगा कि दादी ने यह बात उसे खुश करने के लिए कही? क्योंकि दादी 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 ने राजम को कभी पहले देखा ही नहीं था और दादी राजम को जानती नहीं थी। खाली दादी ने बोल दिया, इसलिए उसको महसूस हो गया कि दादी खाली बोली। मेडल से चूड़ी बनवा देने पर दादी ने बुआ को क्यों मूर्ख माना? क्योंकि उसने मेडल को गलवा के चार मामूली वो बनवा दिए, जबकि अगर वो मेडल को ऐसी रखती तो मेडल की कीमत बहुत होती है, चूड़ी तो उसकी कभी खो जाएगी या फिर उसने मामूली सी चूड़ी बनाई थी, इसलिए दादी को बुरा लगा, इसलिए दादी ने कहा कि वो महामूर्ख है। पाठ के आधार पर दादी या स्वामी के स्वभाव, आदतों आदि के बारे में तुम्हें क्या पता चलता है? किसी एक के बारे में दस दस वाक्य लिखो, ठीक है, दस दस वाक्य लिखने हैं आपको इसमें। तुम्हारी समझ से स्वामी के राजम को ऊंच ऊँची चीज़ माना, क्या तुम स्वामी की राय से सहमत हो? अपने उत्तर के कारण लिखो। स्वामी का अपनी दादी के साथ कैसा रिश्ता था? तीन चार वाक्य लिखो, ठीक है। कहानी का कहानी और तुम। स्वामीनाथ के दादा रौबदार सब मजिस्ट्रेट है। किसी व्यक्ति का रौब किन बातों से पता चलता है? क्या तुम्हारे आसपास कोई रौबदार व्यक्ति है? शब्दों के जरिए उसका खाका खींचो। स्वामीनाथन दादी के पास बहुत प्रसन्न और सुरक्षित महसूस कर रहा था। तुम कब असुरक्षित महसूस करती हो? तुम इन हालात में कैसा महसूस करती हो? दोस्त के घर में, जब तुम पहली बार किसी के घर जाती हो, रेलगाड़ी या बस में किसी सफ़र का, जब जब तुम मुख्य मुख्याध्यापक के कमरे में जाती हो। पता करो सब मजिस्ट्रेट कौन है? वो क्या वह पुलिस विभाग में होता है? नहीं, सब मजिस्ट्रेट पुलिस विभाग में नहीं होता। सब मजिस्ट्रेट जो हमारा तहसील होती है, एक तहसील का एसडीएम कहते हैं ना, सुप्रिटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कहते हैं उसे।
ठीक है तो वही सब मजिस्ट्रेट होता है। वो एक तहसील या फिर एक कस्बे को नियंत्रित करता है, ठीक है, अधिकारी होता है वो एक। तुम्हारा घर या स्कूल किस थाने में आता है, थाने में कौन कौन से पद होते हैं, उन व्यक्ति के नाम लिखो और नाम भी पता करो जिन इन पदों पर है। नीचे दी गई तालिका में इकट्ठा की जानकारी दी, जानकारी को दर्ज करो, ठीक है। दादी का बक्सा, उसका सामान था पांच दरिया, तीन चादरें, लकड़ी का एक छोटा बक्सा जिसमें तांबे के सिक्के, इलायची, लौंग और सुपारी पड़े रहते थे। दादी अपने बक्से में इलायची, लौंग और सुपारी क्यों रखती थी बताओ? इसलिए रखती होगी, एक कारण तो ये भी है कि खुशबू आए, दूसरा कारण यह है कि सब दादी संभाल के रखती होगी, जब भी दादी को दादी का मुंह सूखता होगा तो कभी कभी इलायची इलायची खाती होगी, ठीक है। या फिर और खुशबू से क्या होता है, कीड़े मीड़े भी नहीं आते, नहीं है कपड़ों में, इसलिए। क्या तुम्हें घर में इनका इस्तेमाल होता है, किस किस तरह से होता है, ठीक है। तांबे के सिक्के बनाने के लिए किस किस धातु का इस्तेमाल होता है, और सिक्के कौन कौन सी धातु के बने हो सकते हैं, ठीक है, बताना है आपको। शब्दों की बात नीचे दिए गए स्तंभ के नीचे पहले स्तंभ के रेखांकित विश्लेषणों और दूसरे स्तंभ के शब्दों का वाक्य में प्रयोग करो। तुम एक से अधिक वाक्यों का सहारा भी ले सकते हो। अल जुल उल जलूल कल्पना मतलब उल जुलूल मतलब उल्टी सुल्टी, ठीक है। रूखा स्वर मतलब बेजान, जिसमें कुछ जान ही नहीं है। खूंखार डाकू भयानक। इसी टाइप से नीचे वाले भी करने हैं आपको, ठीक है। स्वामी की दादी आपका चैप्टर फिनिश हो गया। Have a good day everyone.